बहुत बहुत स्वागत हैं आप सभी का अपनी टुल पेपर हैकर में आज हम बात करने वाले हैं BSC 3rd year के लिए हम बात करेंगे Botany के 2nd paper में जो 2023 में important question है जो 2023 में आने वाले question की बात करने वाले हैं आप इन question को याद करके 85% प्लस लाने वाले हैं एक भी percent कम नहीं आएक इबादा करता हूँ आप से एक कोशन यहीं से आएगा जो मैं कोशन इस वीडियो में बता हूँ भाई आपको याद करना है इसके अलाबह कुछ याद करने की जुरूत नहीं पढ़ने वाली एक्स्ट्रा कुछ भी बस यही रट लो यही याद कर लो यही समझ लो जो भी आपका दिल करना है चाहें रटो समझो या फिर इसको गोल के पी जाओ लेकिन बस यही कोशनों को देखना है ठीक है और 85% प्लस टॉपर बने वाले हो बता तो यहार पेपर हैकर से बढ़ाई करना है आर्मी की तयारी करना चाहते तो पेपर हैकर ओफिसल है आपको डालोड कर लो बहाँ पर क्लासे सल रही है आपकी आर्मी की सबसे बेश तरीके से और पास की गारंटी लेते हैं हम लोग ठीक है अब यहां देखिए क्या क्या आपको पढ़ना है बॉटनी का आपको पेपर है exactly क्या पढ़ना होगा नुकलिक एसिट נुकलिक एसिट की सरचना के बारे में याद करना होगा पहले कोशन प्र तो उसके बाद मैं दूसरा कोशन है DNA एक अनुवनसिक पदार्थ है भाई सिद्ध करना है कि DNA का अनुवनसिक पदार्थ है क्यों है अनुवनसिक पदार्थ बताओ genetic material क्यों है ये DNA ये भी आपको बताना है genetic code को याद करके जाना है बहुत महत्मूर कोई अब कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा है ये long में आएगा ये short में आएगा सर ये तो बताओ दो मुझे तो बिटा सुलो यदि आपके book notes, gas paper में long में दे रखा हो question तो long में याद करिए short में दे रखा है तो short में याद करिए मेरे हिसाब से question long में आएगा ये वाला जुक है ये भी long में आएगा और ये भी आपका long में आएगा अब आपके में short में दे रखा हो तो आप परिशान हो जाओगे तो आपके पास में जो भी short है तो short में याद कर लीजिए long है तो long में याद कर लीजिए ठीक है? करना यादी ये flawless question को उसके बाद में क्या आता है? देखिए protein sensation के तरीके से होता है? आप ये देखेंगे vitamins के कितने पिरकार होते हैं? आप ये देखेंगे और vitamins के सभी पिरकारों का वर्ण कर रहेंगे carbohydrates क्या है? इसके बारे में पढ़ेंगे protein sensation में उपर बता चुका हूँ उसके सारचना, उसके पिरकास, उसके classification के बारे में, वाटसन क्रिक द्वारा DNA द्विगरण आपको model देखना है, ठीक है? double hexle structure देखना है DNA का साथी साथ आपको वाटसन क्रिक का DNA model दो था, वो भी आपको याद करना है enzyme क्या होते है? enzyme की कितने बिरकार होते है, enzyme की करिया भी दी क्या है? वो आप याद करेंगे उसके बाद में आता है, देखे bio technology क्या होती है? जोसे जैविक प्रदोकी की बोलते हैं, इसके बारे टिपड़ी आपको लिखनी है, उसके बाद में निकलोटाइट में आपसे अंतर पूछ लेता है, ये भी आपका short में देखने को मिलेगा, अनुलेखन क्या होता है? इसके बारे में आप याद करेंगे उसके बाद में DNA fingerprinting is most important है, over-lipping genes के बारे में most important है, आप इसको rate के जाएंगे, उपर-lipping genes क्या होता है? कोई enzyme क्या होते हैं, कोशिन sort में देखने को मिलेगा, नीचे पहुँच जाओ नीचे और पहुच जाओ, पादब सम्भान हो तक plant tissue system, culture जिसे बोलते हैं, इसको पढ़ लेना है, most important है, ठीक है, रिकम्बो ने DNA technology क्या होता है, रिकम्बो ने DNA technology को पढ़ लेना है, नीचे पहुच जाओ, ठीक है, यही है और उसके बाद में नीचे थोड़ा सो और चले जाते हैं, भाई एक आता है, अनुवन से देखो, गती, एक आता है, उसमें गती की कि के, दुती और तिती नियम का बढ़न करो ठीक है, और प्लांट हार्मोन क्या होता है, प्लांट हार्मोन जैसे की ऑक्जिल हो गया, ठीक है, अपजिवरिल हो गया ठीक है, और इथाइलिल हो गया यह प्लांट कौन से प्लांट होता है प्लांट हार्मोन होता है, जो ग्रोथ कराते है प्लांटों में पौदों में बर्दी कराते हैं तो इनके बारें पढ़ लेना बस यही था 2023 के important question इतने ही आप पढ़ लेना मैं आपसे बादा करता हूँ कि आपको fail करने वाला कोई नहीं है यही question रटलो चैनल को subscribe करो दोस्तों को share करो जादा से जादा thank you take care